नमस्कार दोस्तों, welcome to swingtrade. आज की वीडियो में हम बात करेंगे Bajaj holding and investment company के बारे में। इस कंपनी में अभी के टाइम पे एक भारी गिरावट देखने को मिला है। तो अगर देखेंगे ये स्टॉक में अभी सिक्स परसेंटेज का करेक्शन हो चुका है, तो इस हिसाब से हमें ये स्टॉक में क्या करके चलना चाहिए, क्योंकि अभी बहुत ज़्यादा क्वेरी आ रहा है, तो कि ये स्टॉक में हमारा पोजीशन है, हमें क्या करके चलना चाहिए, इसके बारे में हम बात करेंगे। फ्रेंड्स अगर देखेंगे इससे पहले मैंने एक बार इसका वीडियो भी बनाया था, आप सबको बताया था कौन सा लेवल पे आपको बाइंग करना है। तो अगर आपने पहला अपर लेवल पे बाइंग किए हुए हैं तो आप होल्ड कीजिए, कंपनी बहुत फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है। अगर आपने अगर इंतजार कर रहे हैं तो कौन सा लेवल पे आपको बाई करना है, इस वीडियो में हम बात करेंगे। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले यहाँ पे मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे आईजीएल का भी एनालिसिस किया हुआ है, इसका वीडियो अगर देखना है तो जाके जरूर देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स अगर देखेंगे आज के दिन में जिस हिसाब से मार्केट में मार्केट में अनसर्टनिटी के बीच में मार्केट चल रहा है, तो उसके बीच में यहाँ पे तो bajaj holding में देखिए, bajaj holding में अभी सेवन परसेंट तक का करेक्शन हो चुका है, अभी लाइफ हो गया है, मतलब सेवन परसेंट तक करेक्शन हो चुका है। तो अभी के टाइम पे यहाँ पे डिलीवरी कितना परसेंट उठाया गया है, देखिए यहाँ पे 28,175 क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है, इसमें 9,600 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया। अगर आप देख सकते हैं तो यहाँ पे जूम कर लिया तो यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार क्वांटिटी ट्रेडिंग हुआ है, यहाँ पे 9,600 क्वांटिटी डिलीवरी उठाया गया, जो कि 34 परसेंटेज का डिलीवरी है। फ्रेंड्स अगर ये स्टॉक में आपको पोजीशन बनाना है तो अभी इस लेवल तक जरूर इंतजार करेंगे, जो कि हम अगर कंपनी का एनालिसिस के बारे में बात करेंगे, कंपनी ने अभी रिजल्ट भी पेश किया, रिजल्ट में कोई इतना नेगेटिव डाटा नहीं था। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे अदर इनकम एक बढ़िया सा अदर इनकम देखने को मिला है, जो कि 1074 करोड़ का अदर इनकम था। उसके साथ में सेल्स में 89 करोड़ का यहाँ पे सेल्स भी था। तो यहाँ पे जो कंप्लीट नेट प्रॉफिट था यहाँ पे 1105 करोड़ का नेट प्रॉफिट देखने को मिला था, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी एक इंप्रूवमेंट नजर आया था, और अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे भी अगर देखेंगे तो यहाँ पे इंप्रूवमेंट नजर आया था। उसके बाद में अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे प्रमोटर का होल्डिंग में भी थोड़ा सा यहाँ पे इंप्रूवमेंट नजर आया था, जो कि यहाँ पे 0.5 परसेंटेज तक का यहाँ पे बढ़ोतरी देखने को मिला है। प्रमोटर ने अपना स्टेक बढ़ाया। उसी के साथ में एफआई के पास में 12 परसेंटेज का हिस्सेदारी है, उसके साथ में डीआई के पास में भी हिस्सेदारी अभी यहाँ पे थोड़ा सा बढ़ाया हुआ है। उसी के साथ में अगर हम देखेंगे पब्लिक के पास में, अराउंड पब्लिक के पास में 20 परसेंटेज का हिस्सेदारी है। तो यहाँ पे इस हिसाब से अगर हम देखेंगे चार्ट पे, मैंने पहले भी आपको बताया था फ्रेंड्स, ये स्टॉक जिस हिसाब से एक लगातार एक Multibagger रिटर्न दिया है, अगर आप देखेंगे एक साल में यहाँ पे छप्पन परसेंटेज तक का रिटर्न दिया है। अगर कंपनी का अगर हम देखेंगे कोविड के टाइम पे जिस हिसाब से स्टॉक में करेक्शन आया था, आप देखेंगे यहाँ पे यहाँ पे 1500 का लेवल से लेके स्टॉक अभी एक बहुत बड़ा एक गेन दे चुका था। ठीक है, 1500 का लेवल से लेके 6500 तक का यहाँ पे स्टॉक जंप देखने को मिला था। तो वहां तक का अगर हम देखेंगे यहाँ से लेके वहां तक का एक 300 400 परसेंटेज का रिटर्न दिया था, 350 परसेंटेज का रिटर्न दिया था। जब इतना बड़ा जबरदस्त गेन देखने को मिलता है किसी भी स्टॉक में, वो कभी भी करेक्शन हो सकता है। तो इसलिए मैंने आपको बोला था कि ये स्टॉक में अभी पैनिक मत कीजिए, मतलब इसमें एंट्री मत लीजिए, तो स्टॉक में थोड़ा करेक्शन हो सकता है। तो इस हिसाब से अभी बिल्कुल उस लेवल पे आ रहा है स्टॉक। स्टॉक का अगर आरएसआई के बारे में बात करेंगे 44 के पास में आरएसआई आ चुका है। अगर इसमें आपको पोजीशन बनाना है फ्रेंड्स, मैं आपको जरूर एक लेवल बताना चाहूंगा, ये लेवल तक आपको जरूर इंतजार करना चाहिए, क्योंकि स्टॉक ने एक चीज अगर नोटिस करेंगे यहाँ पे काफी एक रेंज बनाया था स्टॉक ने, ठीक है। तो इस रेंज तक जरूर एक बार आ सकता है। तो अगर आएगा तो इस लेवल पे आपको यहाँ पे पोजीशन बनाना है, ठीक है, जो कि ये लोअर बैंड पे अगर पोजीशन बना सकते हैं, जो कि वहाँ पे 200 डे मूविंग एवरेज भी तब तक वहाँ पे जरूर आ जाएगा। तो अगर उस हिसाब से देखेंगे एक 5000 का लेवल निकल करके आता है, ठीक है। अगर ये स्टॉक अभी देखेंगे अभी कौन सा लेवल पे चल रहा है, 5173 का लेवल पे चल रहा है। तो अभी और थोड़ा सा करेक्शन स्टॉक में हो सकता है, थोड़ा इंतजार जरूर कीजिए, नहीं तो जीटीटी ऑर्डर सेट करके रख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे 3.6% तक का गिरावट देखने को मिल सकता है। आप बोलेंगे जीटीटी ऑर्डर कैसे सेट करते हैं, अगर वो चीज़ आपको सीखना है जीटीटी में बाय किस बाय की साइड में कैसे हम जीटीटी ऑर्डर सेट करते हैं, तो यहाँ पे आके वो सारी चीज़ सीख सकते हैं, ठीक है। कैसे मैं एक अच्छा सा स्टॉक को सिलेक्शन करता हूँ, कैसे जीटीटी ऑर्डर सेल के साइड में लगाते हैं, बाई के साइड में लगाते हैं, उसके साथ में मूविंग एवरेज कैसे सेट करते हैं, कैसे एक अच्छा सा स्टॉक को सिलेक्शन करते हैं, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फ्रीली सीखने को मिल जाएगा। ऐसा सारी चीज़ फ्रीली सीख सकते हैं। उसके साथ में अगर आप देखना चाहते हैं यहाँ पे कौन सा कौन सा स्टॉक में हमने डिस्कशन किया है, आपका पोर्टफोलियो में कौन सा स्टॉक है, तो उसका भी एनालिसिस यहाँ पे आप देख सकते हैं, ठीक है। तो ये स्टॉक में आप बिल्कुल पैनिक करने की जरूरत नहीं है। अगर आप बाइंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, फिर से फिर से मैं आपको बोल देना चाहता हूँ फ्रेंड्स, यहाँ पे 4900 से लेके 5000 का लेवल पे आप बाय कर सकते हैं और आपको जो टारगेट रहेगा ये टारगेट आप बिल्कुल टॉप तक लेके चल सकते हैं, जो कि अगर आप देखेंगे तो ये टॉप तक लेके चल सकते हैं, टॉप तक 6500 का लेवल तक आप लेके चल सकते हैं, जो कि आपको यहाँ पे अगर आप एक साल इंतजार करते हैं या तो फिर सिक्स मंथ्स इंतजार करते हैं, हो सकता है आपको सिक्स मंथ्स में थर्टी टू परसेंटेज का गेन मिल सकता है। लेकिन फ्रेंड्स मैं आपको जरूर रिकमेंड करूंगा, कोई भी स्टॉक में आप पोजीशन बना के चलते हैं तो खुद का एक बार फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह ले लीजिए, तो उसी बेसिस पे आपको उस स्टॉक में पोजीशन बनाना है बाय या सेल की साइड, तो वहां से आप डिस्कशन करके आप ले सकते हैं, ठीक है। और दूसरी बात है, अगर जहां पे हम थर्टी टू परसेंटेज का गेन का मैं देखता हूँ हमेशा, कोई भी स्टॉक में अगर थर्टी टू परसेंट और फोर्टी परसेंट का गेन में मैं देखता हूँ, तो वहां पे मैं सिक्स मंथ से एक साल का प्रोबेबिलिटी लेके चलता हूँ, क्योंकि कभी कभी होता क्या है मार्केट में अनसर्टेनिटी के बीच में हमें एक दिन में दस परसेंट बीस परसेंट का जंप देखने को मिलता है। लेकिन आपने देखा होगा यहाँ पे मैंने दौलत अल्गोटेक का भी बताया था, तो वहां पे मैंने जो पहला टारगेट बताया था हंड्रेड का, पहला टारगेट से दस रुपये ऊपर भी गया था, लेकिन उसके बाद में अगर प्रॉफिट बुकिंग किसी ने नहीं किया होगा, स्टॉक में थोड़ा सा करेक्शन हुआ है, तो फिर से उनका मन में डाउट आ रहा है कि स्टॉक में से क्या करेंगे। ऐसा बिल्कुल होता नहीं है। अगर हमने कोई टर्म कोई स्टॉक में पोजीशन बनाया, पहला टारगेट जब अचीव हो जाता है तो इमीडिएटली निकल जाना चाहिए। अगर दूसरा टारगेट के लिए आपको लिया हुआ है तो आपको जरूर थोड़ा सा इंतजार करना चाहिए, क्योंकि मार्केट तो ऐसा होगा नहीं ना, तो आपको एक हफ्ते में पूरा टारगेट अचीव करा के दे देगा, ठीक है।
तो इस हिसाब से, मेरे हिसाब से आपको ये स्टॉक में ये लेवल पे पोजीशन बनाना चाहिए, ये टारगेट लेके चला चाहिए, चलना चाहिए। अगर थर्टी टू परसेंटेज का गेन का प्रोबेबिलिटी लेके चलते हैं एक साल में ना, वो बहुत बड़ा गेन होता है। लेकिन कभी कभी सिक्स मंथ्स में, टू मंथ्स में अपना टारगेट अचीव हो जाता है, ठीक है। अगर हम थर्टी परसेंट की बात करते हैं फ्रेंड्स, मैं आपको बताना चाहूँगा थर्टी परसेंट में अपना अगर हम लेके चलते हैं अपना पोर्टफोलियो ग्रोथ तो बहुत अच्छा अमाउंट बनता है, ठीक है। मैं आपको एग्जाम्पल के साथ में आपको लाइव बताना चाहूँगा। यहाँ पे देखिए वन लाख का कैपिटल अगर हम थर्टी परसेंट सी के हिसाब से ग्रोथ कराते हैं, दस साल में फोर्टीन टाइम्स अपना कैपिटल यहाँ पे ग्रोथ हो सकता है। उसी के साथ में अगर हम बीस साल का होराइजन लेके चलते हैं तो बीस साल में अपना पोर्टफोलियो यहाँ पे 190 टाइम्स ग्रोथ हो सकता है, ठीक है। ये बिल्कुल अगर कंसिस्टेंसी के साथ में आप अगर सही ढंग से सही टाइम पे एंट्री लेंगे, सही टाइम पे प्रॉफिट बुकिंग करेंगे, बिल्कुल हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे पेशेंस से डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो करना है, ये सारी चीज़ सीख समझ के करना है, तो ये आप प्रॉफिटेबल हो सकते हैं, बहुत अच्छा से आपका पोर्टफोलियो ग्रो कर सकते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। अगर चैनल में नया है, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी के साथ में अगर आप मेरे साथ में ज्वाइन होना चाहते हैं व्हाट्सअप ग्रुप में, तो यहाँ पे नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पे आप मेरे साथ में एक छोटा सा फी दे के बिल्कुल व्हाट्सअप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नया एक वीडियो के साथ में।